क्लास नाइन्थ का gravitation चैप्टर का कंटिन्यूड फ्लोटेशन वाला पार्ट जो है वो हम लोग करने वाले हैं, जिसमें thrust, pressure, Archimedes principle, densities को जो है वो अंडरस्टैंड करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक जो है वो होने वाला है। और सबसे पहले बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग जो है पहली डेफिनेशन पे जो है वो आ जाते हैं। ये काइंड ऑफ दूसरा नाम है। फोर्स के बारे में सब लोगों को जो है वो ऑलरेडी पता है। तो कितना फोर्स किसी भी सरफेस के ऊपर मैं परपेंडिकुलर, यूजुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो है वो एक्सर्ट कर रहा हूं, उस चीज को जो है वो हम लोग अपने पास थ्रस्ट जो है वो बोल देते हैं। तो इसकी अगर हम डेफिनेशन देखें तो थ्रस्ट बेसिकली हम लोगों के पास फोर्स अप्लाइड ही होता है बाय एन ऑब्जेक्ट, किसी ऑब्जेक्ट के द्वारा एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, जिसको हम लोग ज्यादातर परपेंडिकुलर डायरेक्शन ही जो है वो मान के चलते हैं। ठीक है, तो फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग इसमें एग्जाम्पल के तौर पे देखें, अगर मैं वॉल को जो है वो पुश कर रहा हूं, या मैं अगर यहां पे देखो तो बोर्ड को जो है वो पुश कर रहा हूं, मैं नहीं कर रहा बट मैं आपको दिखा रहा हूं कि मैं पुश कर रहा हूं, तो the force you will apply on a perpendicular direction, जो फोर्स मैं अगर इस पैनल पे लगा रहा हूं परपेंडिकुलर डायरेक्शन के ऊपर, उस पर्टिकुलर फोर्स को हम लोग अपने पास जो है वो थ्रस्ट बोल देते हैं। तो बेसिकली ये फोर्स है, क्योंकि फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है तो थ्रस्ट भी हम लोगों के पास एक वेक्टर क्वांटिटी है। अब फोर्स की जो एसआई यूनिट होती है वो न्यूटन होती है, इसीलिए थ्रस्ट की भी जो एसआई यूनिट है वो हम लोगों के पास न्यूटन ही जो है वो होगी। मैं जूम करके चल रहा हूं, थ्रस्ट की बेसिक जो है वो आपको क्लियर है। इसके बाद हम लोग जो है वो बेटा जी प्रेशर पे मूव करेंगे। तो प्रेशर हम लोगों के पास जो है वो दो चीजों से मिलके बना हुआ है। प्रेशर को अगर हम लोग बेसिकली अंडरस्टैंड करें तो कितना फोर्स किसी चीज के ऊपर पर यूनिट एरिया जो है वो लग रहा है, उस चीज को हम लोग जो है वो प्रेशर बोल देते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने अगर इस चीज को अंडरस्टैंड किया हो, हमने अगर मान लो बैग टांगा हुआ, स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स है, सारे बैग टांग के जो है वो कहीं पे जाते हैं, तो बैग के स्ट्रैप्स यूजुअली मोटे रहते हैं। अगर वो मोटे स्ट्रैप्स की जगह बिल्कुल थिन पतले स्ट्रैप्स जो है वो हो और बहुत सारी बुक्स बैग में लद के आपके कंधों पे जो है वो बोझ डाल दिया जाए, तो आपको फील होगा इस चीज को, शायद आप इमेजिन कर पाओ कि जब हम लोगों के पास बैग टांगा जाएगा तो यहां पे जो है वो हमारे निशान अच्छे से जो है वो पड़ने वाले हैं। कारण क्या है, क्योंकि एरिया की वैल्यू जो है वो हम लोगों के पास बहुत कम है। थिन स्ट्रैप जो है वो हमने बना रखा है, जिससे प्रेशर बहुत ज्यादा जो है वो हमारे कंधों पे एक्सर्ट होगा। तो ये एक बेसिकली क्वांटिटी है जो फोर्स पर यूनिट एरिया, मतलब कितना फोर्स एक यूनिट एरिया के अंदर लग रहा है, उस चीज को हम लोग जो है वो अपने पास प्रेशर बोल देते हैं। ये एक स्केलर क्वांटिटी है, इसकी कोई भी डायरेक्शन जो है वो नहीं होगी, ये हर डायरेक्शन में जो है वो लग रहा होता है। मान लो आपने बैग टांगा हुआ तो प्रेशर आपके यहाँ पे इस डायरेक्शन में लग रहा है, इधर इस डायरेक्शन में लग रहा है, इस डायरेक्शन में इधर को लग रहा है, पीछे इस डायरेक्शन में लग रहा है, हर डायरेक्शन में जो है वो फोर्स पर यूनिट एरिया लग रहा है। इसलिए इसकी कोई डिफाइंड एक पर्टिकुलर डायरेक्शन जो है वो नहीं होती। अगर हम इसकी यूनिट की बात करें तो फोर्स को न्यूटन में मेजर किया जाता है और एरिया को जो है वो मीटर स्क्वायर में मेजर किया जाता है। तो हम लोगों के पास जो प्रेशर है उसकी यूनिट होगी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, जिसको हम लोग अपने पास क्या बोल देते हैं, पास्कल जो है वो बोल देते हैं। तो ये बेसिकली हम लोगों के पास एक ऐसी क्वांटिटी जो स्केलर क्वांटिटी है और कितना फोर्स एक यूनिट एरिया पे लग रहा है वो बताती है, उसको हम लोग जो है वो प्रेशर बोल देते हैं। दो फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर प्रेशर जो है वो डिपेंड कर रहा है। पहला फैक्टर हम लोगों ने पढ़ी लिया, फोर्स, जिसके ऊपर प्रेशर जो है वो डिपेंड करता है। दूसरा फैक्टर हम लोगों के पास क्या है, एरिया है, जिसके ऊपर जो है वो प्रेशर डिपेंड करता है। मैं अज्यूम करके चल रहा हूं ये जो है वो क्लियर है। अब इसकी एप्लीकेशंस के अंदर जो है वो हम लोग अंडरस्टैंड करेंगे कि ये जो है बेसिकली क्या है। तो ये मैं यहां पे एक एक करके आपको जो है वो समझा रहा हूं। A base of a high building is made wider so that the weight of the walls acts over the large surface area and pressure is less. तो बहुत बड़ी बिल्डिंग है, मान लो बुर्ज खलीफा ही आपको बनाना है, तो कई सौ मीटर का जो एरिया होगा वो नींव के तौर पे जो है वो रखा जाएगा ताकि एरिया ज्यादा हो और बिल्डिंग का प्रेशर जो है वो कम लगे, ताकि बिल्डिंग जो है वो उस पर्टिकुलर जगह पे जमीन में ना धसे। ये चीज एक इसकी बहुत बड़ी एप्लीकेशन जो है वो हम लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि हाई बिल्डिंग्स अगर अपने को बनानी हो तो हमें एरिया जो है वो वाइडर रखना पड़ता है ताकि प्रेशर जो है वो कम लगे उस पर्टिकुलर जगह के ऊपर, ठीक है। उसके बाद स्कूल बैग के स्ट्रैप्स को थिनर नहीं ब्रॉडर बनाया जाता है, चौड़ा बनाया जाता है, ताकि जितना चौड़ा स्ट्रैप होगा उतना एरिया की वैल्यू हम लोगों के पास ज्यादा होगी और जितनी ज्यादा एरिया की वैल्यू जो है वो हमारे पास होगी उतना कम प्रेशर जो है वो एग्जर्ट होगा, जिसको जो है वो हम लोग यहाँ पे अंडरस्टैंड कर सकते हैं। आपके पास चाकू है और चाकू को जो है वो अगर हम कटिंग के लिए यूज कर रहे हैं तो हम हमेशा तीखे वाली साइड से ही जो है वो काटते हैं, क्योंकि जो तीखे वाली साइड है वो पर्टिकुलर साइड जो है वो कम एरिया वाली साइड जो है वो होती है, जिससे एरिया की वैल्यू कम होती है और प्रेशर की वैल्यू जो है वो बढ़ जाती है। खुद ही अंडरस्टैंड कर लो इस चीज को, अगर एरिया की वैल्यू बहुत कम है, डिनोमिनेटर बहुत छोटा है, तो ये पर्टिकुलर वैल्यू बहुत ज्यादा होगी, इसीलिए उस तीखी साइड से चीजों को काटना ज्यादा आसान जो है वो हो जाता है। अगर मैं ब्लंट साइड की बात करूं या मैं इस पेन की बात करूं, इससे मेरे को जो है वो वेजिटेबल्स जो है वो कट करनी है, तो इसके एरिया बहुत ज्यादा है। एरिया ज्यादा होने की वजह से प्रेशर की वैल्यू कम होती है, जिससे चीजों को काटना जो है वो मुश्किल हो जाता है। कई बार गर्ल्स ने फील किया होगा कि जो ये टिकटॉक टिकटॉक हील डाल के तू चलती है, उस हील का जो है वो प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि एरिया बहुत कम होता है। एरिया कम होने की वजह से हम लोगों के पास जो प्रेशर की वैल्यू है वो पैरों पे ज्यादा लगती है, जिससे कुछ देर के बाद पैर जो है वो दर्द हो जाते हैं, ठीक है। दूसरा, कभी भी देखा हो कैमल का जो पैर होता है, फिट होता है, वो चौड़ा होता है ताकि एरिया उसका बड़ा हो और जैसे ही वो रेगिस्तान की जमीन के ऊपर पैर रखे तो उसका पैर जो है वो जमीन में ना धसे।
एरिया ज्यादा होने की वजह से प्रेशर की वैल्यूज जो है वो कम हो जाती हैं। तो इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो हम लोगों के पास पूछे जाते हैं इनकी एप्लीकेशंस के ऊपर, और मैं अज्यूम करके चल रहा हूं ये क्लियर है। दूसरा, इसमें एक लास्ट पॉइंट आप अंडरस्टैंड कर लो कि जो लिक्विड्स हैं और गैसेस हैं किसी भी कंटेनर के अंदर अगर प्रेजेंट हैं तो वो कंटेनर की सारी की सारी वॉल्स और सारी की सारी डायरेक्शंस के ऊपर जो है वो हमारे पास प्रेशर को एक्सर्ट करती हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोगों के पास एक टर्म आ जाती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो बोल देते हैं। और आप जान के हैरान हो जाओगे ये प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, तकरीबन एक लाख न्यूटन का जो फोर्स है वो हर टाइम पे हम लोगों के पास जो है वो एनवायरमेंट हमारे ऊपर जो है वो एक्सर्ट कर रहा है। तो अगर मैं टू बी प्रिसाइज बात करूं तो ये one point zero one into ten power five pascal, तो इतने न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर एक बहुत बड़ा फोर्स जो है वो हम लोगों के पास होता है। कभी भी ना वो चिपकू से आते थे, वो मतलब तीर कमान के साथ लगे होते हैं या जिसको बोलते हैं गन के साथ लगे होते हैं, वो ऐसे गन के आगे जो है वो इस तरह का लगाया होता है और जैसी किसी चीज पे जाके होता है वो चिपक जाता है, ठीक है। और उसको कई बार निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि उसके अंदर से एयर जो है वो निकल गई है। एयर जब उसके अंदर से निकल जाती है तो एटमॉस्फेयर का प्रेशर उसके ऊपर जो है वो लगता है, जिसकी वजह से वो उसके साथ ही जो है वो चिपक जाता है और उसको निकालना जो है वो मुश्किल कई बार हो जाता है, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारे पास एक चीज है कि एटमॉस्फेयर भी बहुत ज्यादा प्रेशर लगा रहा है और जितना प्रेशर एटमॉस्फेयर हम लोगों के पास लगा रहा है इसको हम लोग वन एटी एम भी बोल देते हैं। This is atmospheric pressure, बहुत बड़ी वैल्यूज जो है वो इसकी रहती हैं। और हमारी बॉडी जो है वो अडेप्टेबल है क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर जो ब्लड दौड़ रहा है और हमारी बॉडी के अंदर जो इंटरनल प्रेशर है वो इस को कैंसिल आउट जो है वो करता है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर को हम लोग जो है वो बियर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और इवन अगर आप अपने दिमाग में बिठाओ तो अगर हम लोग वैक्यूम में जा रहे हैं या ऐसी जगह जा रहे हैं जहां पे प्रेशर एक्सर्ट नहीं हो रहा तो वहां पे हमारी बॉडी और वेन्स के फटने का जो है वो खतरा रहता है, ठीक है। तो ये चीज जो है वो आपको अंडरस्टैंड करनी है क्योंकि हमारी ब्लड की प्रेशर को भी एटमॉस्फेयर जो है वो बैलेंस आउट कर रहा है, ठीक है। और इसके बाद हम लोग जो है वो बॉयंसी करके जो है वो टॉपिक है, ये कोई डांसर सिंगर नहीं है, ठीक है। तो ये बेसिकली हम लोगों के पास क्या चीज है, कभी भी हम लोग पानी के अंदर आपने नहाते हुए कभी मग्गा डाला हो तो मग्गा जो है ना वो हल्का फील होता है, मग जो है वो हल्का फील होता है जिससे आप नहाते हैं, ठीक है। तो क्यों? क्योंकि जब भी कोई चीज हम लोग पानी के अंदर जो है वो इमर्स करते हैं तो उस पर्टिकुलर चीज के ऊपर जो है वो एक अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगता है, जिसको हम लोग जो है वो क्या बोल देते हैं, buoyant force जो है वो बोल देते हैं। और इसी फिनोमिना को हम लोग या इसी फिनोमिना, आ, ये जो मतलब फिनोमिना हो गया, ये कैरेक्टरिस्टिक हो गया किसी भी फ्लूइड की, जब भी उस फ्लूइड के अंदर हम लोग कोई भी वॉल्यूम की चीज को इमर्स कर रहे हैं, उस पर्टिकुलर चीज के ऊपर एक अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगता है, जिसको हम लोग जो है वो buoyant force बोल देते हैं। और ये प्रॉपर्टी कि वो फ्लूइड एक एग्जर्ट कर रहा है अपवर्ड डायरेक्शन का फोर्स किसी भी चीज के ऊपर जो उसके अंदर इमर्स हो रही है, उसको हम लोग बॉयंसी जो है वो बोल देते हैं। तो the buoyant force acts at the centre of the gravity of a particular liquid displace, और ये फोर्स जो है वो हम लोगों के पास किसी भी फ्लूइड के सेंटर के ऊपर, जी मैं समझाता हूं आपको ये वाले जो पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो आप इसको आप ऐसे अंडरस्टैंड करो, मान लीजिए ये हम लोगों के पास कोई लिक्विड है, ठीक है, और इसके अंदर मैंने इस पर्टिकुलर चीज को जो है वो इमर्स कर दिया। अब इस पर्टिकुलर चीज के ऊपर एक अपवर्ड डायरेक्शन में जो है वो फोर्स लगेगा, जिसको मैं buoyant force जो है वो बोलता हूं, ठीक है। और दूसरा इसके ऊपर कौन सा फोर्स लग रहा है, इसके ऊपर gravity लग रही है, जो मास इनटू gravity, जिसको हम लोग जो है वो वेट बोल देते हैं, इस पर्टिकुलर ब्लॉक के ऊपर जो है वो लग रहा है, ठीक है। जैसे ही मैंने इसको इसके अंदर डिप किया तो जैसे जैसे ये जितना जितना बड़ा वॉल्यूम इसके अंदर जाता जाएगा उतना अपवर्ड डायरेक्शन में ये फोर्स जो है वो लगता जाएगा। तो एक चीज आप अंडरस्टैंड करो, ये जो buoyant force है ये कितना वॉल्यूम जो है वो इमर्स्ड है किसी भी फ्लूइड के अंदर, वो इसके ऊपर जो है वो डिपेंड कर रहा है, ठीक है। कितना वॉल्यूम हम लोगों ने जो है वो इमर्स कर रखा है। जैसे फॉर एग्जांपल हल्का सा पार्ट अगर मैं पानी के अंदर डालूंगा इतना सा, तो कम फोर्स लगेगा, ज्यादा डालूंगा तो ज्यादा फोर्स लगेगा, मतलब वॉल्यूम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल जो है वो होता है। दूसरा, ये कौन सा फ्लूइड है, उसकी density कितनी है, उसके ऊपर जो है ये डिपेंड करता है। Density का मतलब क्या होता है, हम लोगों के पास density को एक सिंबल होता है रो से रिप्रेजेंट करते हैं, कितना मास पर यूनिट वॉल्यूम एक फ्लूइड का है, ठीक है। इसको मैं अभी इसी पर्टिकुलर लेक्चर के लास्ट में जो है वो टेकअप करने वाला हूं। तो density is mass upon volume, तो एक density फैक्टर पे जो है वो डिपेंड करता है। आप खुद ही देख लो, जैसे हनी है, honey is more dense than water. क्यों? क्योंकि हनी का जब मास एक यूनिट वॉल्यूम का है, मान लो एक डब्बा लिया आपने, उसके अंदर पूरा शहद भर दिया और एक वही डब्बे के अंदर जो है वो पानी भर दिया, तो हनी वाला डब्बा जो है वो ज्यादा हैवी होगा। क्यों? क्योंकि हनी की density ज्यादा, मास ऑफ हनी जो है कम वॉल्यूम के अंदर जो है वो समा जाता है। वो एक फैक्टर होता है हमारे पास किस चीज का, density का। तो हनी की density ज्यादा है, वाटर की density कम है, ठीक है। तो हम लोगों के पास जो buoyant force है वो density पे भी डिपेंड करता है, और बट ऑब्वियसली buoyant force जो है वो हम लोगों के पास gravity पे भी जो है वो डिपेंड करता है। तो अगर मैं buoyant force की बात करूं तो that particular force is basically volume into density into gravity. तो जितना ज्यादा वॉल्यूम होगा उतना ज्यादा buoyant force होगा, जितना ज्यादा वॉल्यूम पानी के अंदर हमने डाला होगा उतना ज्यादा buoyant force लगेगा, जितना फ्लूइड डेंस होगा उतना ज्यादा buoyant force लगेगा, और जितनी gravity होगी उतना ज्यादा buoyant force लगेगा। एक ना आप लोगों ने कभी सुना होगा एक डेड सी है और डेड सी के अंदर किसी चीज को भी फेंक दो वो डूबती नहीं है उसके अंदर। कारण क्या है, उसकी डेंसिटी बहुत ज्यादा है, उस, उस पर्टिकुलर जगह पे पानी की डेंसिटी बहुत ज्यादा है, जिस वजह से हम लोगों के पास क्या हो रहा है कि जैसे ही हम किसी चीज को उसके अंदर डाल रहे हैं तो डेंसिटी ज्यादा होने की वजह से buoyant force की वैल्यू बहुत ज्यादा होती है और उसके ऊपर एक अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगता है जिससे वो फ्लोट करने लगती है। ठीक है, एक ही पीछे मैंने एक शॉर्ट भी जो है वो अपने चैनल पर डाला हुआ है और उसके अंदर मैंने ये क्या बताया था कि पानी लिया और उसके अंदर एग जो है वो हमने डाल दिया, एग क्या कर जाएगा, सिंक कर जाएगा, डूब जाएगा। ठीक है, और दूसरे केस में मैंने पानी लिया और उसके अंदर पहले खूब सारा नमक जो है वो मैंने घोल दिया और फिर उसके बाद जो है वो उसके अंदर अंडा डाला। अब जैसे ही नमक वाले पानी में मैं अंडा डालूँगा तो वो पर्टिकुलर नमक वाला पानी, क्योंकि उसकी डेंसिटी ज्यादा है, तो अंडे के ऊपर जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में एक buoyant force लगेगा, क्योंकि buoyant force मैंने अभी बताया किस चीज पर डिपेंड करता है, डेंसिटी पर डिपेंड करता है, तो buoyant force उसके ऊपर ज्यादा लगेगा, जिस वजह से वो एग है जो पहले सिंक कर गया था, अब वो एग जो है वो हमारे पास फ्लोट कर जाएगा। तो इसी पर्टिकुलर चीज को अंडरस्टैंड करते हुए हमारे पास एक चीज जो है वो समझ आ गई कि buoyant force एक फोर्स है, एक प्रॉपर्टी है लिक्विड की। जब भी किसी चीज को किसी भी फ्लूइड के अंदर डालते हैं तो वो फ्लूइड एक अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स को जो है वो एक्सर्ट कर रहा होता है, जिसको हम लोग buoyant force बोलते हैं। उसकी value volume into density into gravity के बराबर होती है। वॉल्यूम क्या होता है? वॉल्यूम वो है कि कितना अमाउंट या कितना वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड के अंदर किसी सब्सटेंस का प्रेजेंट है, वो वाले वॉल्यूम को काउंट करना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ कि कोई वॉल्यूम ऐसे डिप है तो इसको, इस बॉडी का पूरा वॉल्यूम आपको कंसीडर नहीं करना, कितना वॉल्यूम कंसीडर करना है, बट ऑब्वियसली जो पानी के अंदर है, क्योंकि buoyant force वही वॉल्यूम लगा रहा है जो वाटर के अंदर जो है वो डिप है। ठीक है, बाहर वाला तो ऑलरेडी बाहर है, उसके ऊपर buoyant force जो है वो नहीं लग सकता। हाँ, इसको अगर मैं पूरा नीचे कर दूँगा तो इसके ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन में जो है वो buoyant force लगेगा। तो यहाँ पे वॉल्यूम इज कितना पानी के अंदर प्रेजेंट है, डेंसिटी इस फ्लूइड की कितनी है, और ग्रेविटी मैंने जो है वो आपको बता दिया। तो जैसे वही अंडे वाला केस, नमक वाले पानी में आप घर पे भी ट्राई कर सकते हो, नमक घोल के जो है वो अंडा डाल दो तो अंडा जो है वो फ्लोट करेगा। कुछ भी डाल दो, एग नहीं है तो कुछ भी डाल दो, जो पहले चीज सिंक कर रही थी अब वो फ्लोट जो है वो करने लगेगी। ठीक है, बॉल को भी आप ट्राई कर सकते हो, एक हैवी बॉल के साथ भी इस एक्सपेरिमेंट को जो है वो कर सकते हो। मैं जूम करके चल रहा हूं, ये सारा का सारा buoyant force और buoyancy का जो कॉन्सेप्ट है वो आपको क्लियर है। ठीक है, अब यहाँ से जो है वो हम लोग पढ़ लेते हैं। buoyant force जो है वो किसी भी लिक्विड के ऊपर जो है, सारे लिक्विड जो है वो एक्ट करते हैं हर एक बॉडी के ऊपर, और अपवर्ड डायरेक्शन में जो है ये फोर्स रहता है, और इस फोर्स की वैल्यू वी रो जी के बराबर जो है वो हम लोगों के पास होती है। ये मैंने जो है वो आपको सारा समझा दिया। ठीक है, और अब इसके बाद हम लोग आते हैं किस चीज के ऊपर, इसी चीज का आगे एक एक्सटेंडेड वर्जन है जिसको हम लोग जो है वो Archimedes' Principle के नाम से जो है वो जानते हैं। और ये क्या चीज है, जब भी किसी बॉडी को फुली या पार्शियली इमर्स करो किसी भी फ्लूइड में, ऑलरेडी समझा चुका हूं, तो ये कुछ अपना वेट जो है वो लूज कर देता है। क्यों? क्योंकि अब ये सिंपल सी चीज है अंडरस्टैंड करने वाली। जैसे फॉर एग्जांपल ये फ्लूइड है, ठीक है, और इस फ्लूइड के अंदर मैंने ये बॉडी जो है वो इस तरीके से डिप की, इतना वॉल्यूम जो बॉडी का है ये इस फ्लूइड के अंदर की साइड पे जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है we one, ठीक है। तो ऑब्वियसली अगर मैं इसको देखूं बॉडी को, तो बॉडी पे कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं? बॉडी को अर्थ अपनी तरफ नीचे खींच रही है, वेट लग रहा है बॉडी के ऊपर, और ऑब्वियसली क्योंकि बॉडी पानी में डिप है तो अभी हमने पढ़ा कि buoyant force हमेशा अपवर्ड डायरेक्शन में लगता है, तो इसके ऊपर buoyant force भी लग रहा है। तो आप देखो पहले, और ये बॉडी एक सिचुएशन ले रहा हूं, बॉडी एयर में है, तो बॉडी जब एयर में है तो उसके ऊपर जो है वो वेट लग रहा है सिंपल यहां पे, ठीक है। और जैसे ही पानी में डाला तो पानी एक अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स साथ में ज्यादा एक्सर्ट कर रहा है, पानी की density बहुत ज्यादा है, जिस वजह से जो नेट वेट है बॉडी का, जो एपेरेंट वेट है बॉडी का नेट, वो कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो इसको पहले 10 न्यूटन से नीचे खींच रहे थे, अब इसको 3 न्यूटन से ऊपर भी जो है वो धक्का मिल रहा है अपने आप से, जैसे ही मैं पानी में डिप कर रहा हूं, ठीक है। जैसे ही मैंने इसको पानी में डिप किया, 3 न्यूटन का वेट जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में एक्सर्ट हो रहा है, फोर्स एक्सर्ट हो रहा है, जिससे उसका नेट वेट कम हो जाएगा। तो अब इसकी डेफिनेशन अगर आप पढ़ो तो जब भी किसी बॉडी को पूरा डाल दो या आधा डाल दो पानी के अंदर, तो उसका कुछ वेट जो है वो लूज हो जाता है। और ये वेट कितना लूज हो रहा होता है ये किस चीज पर डिपेंड करता है कि वेट ऑफ फ्लूइड डिस्प्लेस्ड जो है वो कितना है, मतलब जिस पानी में डाला है वो कितना साइड पे हटा है, ठीक है। तो बेसिकली अगर मैं buoyant force की बात करूं, जो इसका फॉर्मूला अभी मैंने समझाया आपको वी रो जी, यही हमारे पास जो है इसी के बराबर है, ये हम लोगों के पास Archimedes' Principle जो है वो बता रहा है, ठीक है। अब मैं ना ये आपको वेट ऑफ फ्लूइड कैसे हो गया ये चीज मैं आपको जो है वो एक्सप्लेन कर रहा हूं पूरा अच्छे से, जो है वो इस चीज को हम लोग जो है वो समझेंगे, ठीक है। और आप जो है वो यहां पे फोकस करना। सबसे पहले ना इसके लिए मैं एक डेफिनेशन आपको समझाता हूं जिसको हम लोग अपने पास क्या बोलते हैं, density जो है वो बोल देते हैं, ठीक है। और density को मैं यहां पे जो है वो डिफाइन कर रहा हूं। Density किसी भी चीज का it is equal to कितना मास है उस पर्टिकुलर चीज का डिवाइडेड बाय उसका वॉल्यूम जो है वो कितना है, इसको हम लोग जो है वो density बोलते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कोई ब्लॉक है, वो 5 केजी का ब्लॉक है और उसका वॉल्यूम 1 मीटर क्यूब है, तो density की बात करो हम तो 5 kg upon 1 metre cube is हम लोगों के पास क्या हो गया, 5 kg पर मीटर क्यूब, ये हम लोगों के पास density जो है वो होगी। रिप्रेजेंट किससे करते हैं इसको? रो से रिप्रेजेंट करते हैं। तो फॉर्मूला देखो क्या बना, rho is equal to mass per unit volume, KG per metre cube इसकी यूनिट होगी। यहां से देखो अगर हम लोग तो मास क्या हो गया, वॉल्यूम कितना है इंटू रो, ठीक है, तो मास किसके बराबर हो गया, वॉल्यूम इंटू रो के बराबर जो है वो मास हो गया। अभी मैं buoyant force के फॉर्मूला पे दोबारा आ रहा हूं। क्या फॉर्मूला था, वी रो जी। वी क्या था, अब ये भी देख लो दोबारा से, वी था कितना वॉल्यूम फ्लूइड का पानी के अंदर है, रो क्या थी, density थी, ठीक है। तो आप खुद ही देखो वी वॉल्यूम था, रो density थी, किसकी, फ्लूइड की, तो एम क्या हो गया, क्योंकि अगर मैं यहां पे देखूं तो V into rho, V into rho क्या किस चीज के बराबर है, मास के बराबर है, इनटू क्या, gravity. अब ये वॉल्यूम किसके अंदर है, फ्लूइड के अंदर है, फ्लूइड के अंदर पानी डिस्प्लेस हुआ है, density किसकी है, फ्लूइड की है, तो मास भी किसका होगा, ये V into रो, ये भी फ्लूइड का होगा। तो Archimedes' Principle हम लोगों के पास क्या बोलता है कि जब भी किसी बॉडी को हम लोग पानी के अंदर जो है वो डालते हैं, उस बॉडी के ऊपर एक अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगता है और उस फोर्स की वैल्यू जो कि हमें पता है वी रो जी है, अब उस अब आर्किमिडीज उसको कैसे बोलता है कि उस पर्टिकुलर फोर्स की जो वैल्यू है वो कितना मा वेट ऑफ फ्लूइड उसने डिस्प्लेस किया है, मतलब कितना वेट ऑफ फ्लूइड उसने साइड पे किया उसके बराबर जो है वो होगी। अब वेट ऑफ फ्लूइड के बराबर कैसे होगी वो मैंने आपको जो है वो यहां पे प्रूव करके बता दिया, क्योंकि V into rho is basically mass, अब mass into gravity is weight, अब m into जी हमारे पास वेट हो गया, अब मास किसका है, फ्लूइड का, तो वेट भी किसका हो गया, फ्लूइड का हो गया। तो Archimedes' Principle क्या बोलता है, जब भी किसी बॉडी को हम लोग पानी के अंदर जो है वो डिप करते हैं तो उस बॉडी ने कितना अमाउंट ऑफ वाटर साइड किया, कितना मास ऑफ वाटर साइड पे किया, उसने हटाया पीछे, डिस्प्लेस किया, इनटू में gravity जो कि weight of the liquid displaced है उसके बराबर जो है वो buoyant force जो है वो लगता है। मतलब बेसिकली आर्किमिडीज ये कह रहा है कि buoyant force की वैल्यू वी रो जी के बराबर जो है वो होती है। मैं अज्यूम करके चल रहा हूं बेटा जी, ये पर्टिकुलर आर्किमिडीज का कॉन्सेप्ट जो है वो आपको क्लियर है। अब बेसिक डेफिनेशन पे जो है वो हम इसकी फिर से जो है वो आ जाते हैं और इसकी बेसिक डेफिनेशन जो है वो आप यहां पे पढ़ो तो क्या बोल रहा है, जब भी किसी बॉडी को, when a body is partially और fully it loses its weight which is equal to the weight of liquid displaced by the immersed part of the body. Immersed part जो उसके अंदर डूबा हुआ पार्ट है उसका वेट कितना है उसके बराबर जो है वो हमारे पास buoyant force की वैल्यू जो है वो लगती है। मैं अज्यूम करके चल रहा हूं, ये जो है वो क्लियर है। उसके बाद बेटा जी हम लोगों के पास कुछ की पॉइंट्स हैं जो आपको अंडरस्टैंड करने हैं। सबसे पहला पॉइंट है कि अपवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स लग रहा है हम लोगों के पास उसके बारे में, जिसको buoyant force बोलते हैं। तो object experiences and force from the fluid which is responsible for making the object lighter in water. तो अपवर्ड डायरेक्शन का फोर्स, जो buoyant force है, कोई भी चीज जिसको पानी में डाला है वो हल्की जो है वो फील होती है, वो एक अपवर्ड फोर्स की वजह से होती है, ठीक है। जो डिस्प्लेस्ड फ्लूइड है, जो buoyant force है, उसका वैल्यू किसके बराबर होता है, कितना अमाउंट ऑफ फ्लूइड जो है वो डिस्प्लेस हुआ है उसके वेट के बराबर जो है वो होता है। अब एक चीज समझना बहुत ध्यान से, मान लो ये बॉडी है, पानी के अंदर डिप है, W इसका वेट है, B इसका buoyant force है। खुद सोच के बताओ, अगर वेट की वैल्यू ज्यादा होगी buoyant force से, अगर वेट की वैल्यू ज्यादा होगी buoyant force से, तो इसका मतलब buoyant force उसके वेट को सहन नहीं कर पा रहा, मैनेज नहीं कर पा रहा, कैंसिल आउट नहीं कर पा रहा। तो ऑब्वियसली मान लो नीचे की तरफ फोर्स ज्यादा लग रहा है इस पेन के ऊपर, तो ऑब्वियसली क्या करेगा, सिंक करेगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो ऐसी बॉडी क्या कर जाएगी, सिंक कर जाएगी। और अगर मान लीजिए buoyant force की वैल्यू ज्यादा होगी वेट से, तो वो बॉडी जो है वो एक बाहर की तरफ निकल के जो है वो फ्लोट करने की टेंडेंसी जो है वो रखेगी, जिस वजह से हम लोग ये डिसाइड कर पाएंगे कि कोई बॉडी सिंक करती है या कोई बॉडी जो है वो उस चीज के ऊपर फ्लोट करती है, वो पर्टिकुलर फैक्टर या वो पर्टिकुलर चीज वो हमारे पास जो है वो आर्किमिडीज ही जो है वो बता रहा है। तो यहां से हम लोग एक कंडीशन जो है वो अंडरस्टैंड करेंगे। वो क्या कंडीशन अंडरस्टैंड करेंगे कि buoyant force अगर ज्यादा है या इक्वल है वेट के तो ऑब्जेक्ट फ्लोट करेगा, और अगर लेसर है वेट से तो ऑब्जेक्ट जो है वो सिंक करेगा। अब अगला पॉइंट इसके अंदर, ये एक बहुत बड़ी एप्लीकेशन वाला कॉन्सेप्ट है। जब भी शिप्स या सबमरीन्स डिजाइन होती हैं तो उनको इस हिसाब से जो है वो डिजाइन किया जाता है। मान लो ये शिप है, ठीक है, इस तरह से जो है वो फ्लोट कर रही है, तो कितना वॉल्यूम इसका जो है वो पानी के अंदर है, और density सबको सी की पता ही होती है। तो फिर उसके बाद देखा जाता है कि कितना वेट इसका सहन हो सकता है ताकि ये सिंक ना करे। क्यों? क्योंकि इसका वेट शिप का नीचे लग रहा है, buoyant force जो है वो ऊपर लग रहा है। एटलीस्ट ये दोनों या तो इक्वल होने चाहिए या बैलेंस आउट करने चाहिए इस चीज को, ठीक है, तभी ये शिप जो है वो फ्लोट करेगा। अगर मान लो भार हमने शिप पे ज्यादा डाल दिया, ठीक है, और buoyant force उतना लग नहीं रहा था, तो जिस वजह से शिप क्या कर जाएगा हमारे पास सिंक जो है वो कर सकता है। तो इनकी डिजाइनिंग में हम लोग इस चीज का जो है वो ध्यान पूरा रखते हैं और ऑब्जेक्ट्स को हम लोग डिसाइड कर पाते हैं कि क्या शिप डूबेगा या नहीं डूबेगा, ठीक है। तो ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट जो है इस चीज के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो आपको सोचना है, ठीक है। और सबमरीन्स को बनाते हुए जो है वो हम लोग इस चीज का ध्यान रख रहे हैं। Densities of the applying the measuring the densities of the objects, तो किसी भी ऑब्जेक्ट की density को मेजर करने के लिए भी, जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास फॉर्मूला buoyant force का वी रो जी, वॉल्यूम अगर हमें पता है, gravity हमें पता है, buoyant force हमें पता है कितना बैलेंस कर रहा है, तो डेंसिटीज हम लोग जो है वो निकाल सकते हैं। ये सारा कॉन्सेप्ट आप फ्लूइड मैकेनिक्स में क्लास इलेवंथ के अंदर इस तरह के न्यूमेरिकल्स जो है वो सीखने वाले हो। अभी सिर्फ बेसिक्स ही हमारे पास जो है वो सिलेबस में है, और ये हम लोग डिसाइड कर पाते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट फ्लोट करता है या सिंक जो है वो करता है, ठीक है। When you submerge a block of wood, जिसको पानी के अंदर जो है वो सबमर्ज करें तो वुड जो है वो एक अपवर्ड डायरेक्ट पानी के अंदर एकदम से नीचे ले नीचे ले जाओ लकड़ी को, एकदम से जो है वो उठ के बाहर जो है वो आएगी, क्योंकि buoyant force बहुत ज्यादा जो है वो वुड के लॉग के ऊपर लगेगा, जिस वजह से वुड जो है वो हमारे पास क्या करेगी, बाहर की डायरेक्शन में जो है वो मूव करेगी। उसके बाद बेटा जी हम लोगों के पास आता है क्या, लॉ ऑफ फ्लोटेशन। ये मैं ऑलरेडी जो है वो समझा चुका हूं और इसका पहले पॉइंट से देखते हैं। आ, इसको मैं एक बार यहाँ पे डायग्राम बना देता हूँ। डब्ल्यू वेट है और छोटा डब्ल्यू जो है वो हम लोगों के पास क्या है, ये कैपिटल डब्ल्यू से वेट है इस पर्टिकुलर जगह पे और छोटे डब्ल्यू से buoyant force है। अगर डब्ल्यू बड़ा है इस छोटे डब्ल्यू से तो ऑब्जेक्ट क्या कर जाएगा, सिंक कर जाएगा। मैं इसको ना एकदम से आपको ताकि कंफ्यूजन ना हो, इसको W ले लेता हूं, इसको B ले लेता हूं। W की वैल्यू बड़ी है B से, तो इस पर्टिकुलर केस में ऑब्जेक्ट will sink, डूब जाएगा, ठीक है। अगर buoyant force बड़ा है W से तो ऑब्वियसली ऑब्जेक्ट जो है वो फ्लोट करेगा, कुछ हिस्सा उसका पानी में रहेगा, बाकी जो है वो फ्लोट करेगा। अगर बराबर है तो object will float with its whole volume immersed. अब इसका और इन दोनों में डिफरेंस जो है वो क्या है, वो चीज मैं आपको जो है ना वो यहाँ पे समझा देता हूँ सेकंड और थर्ड पॉइंट में। तो पहले देखो, सबसे पहले ऑब्जेक्ट डूब गया, ये W, W की वैल्यू बहुत ज्यादा थी किससे, buoyant force से, इसके ऊपर B लग रहा था और यहां नीचे W लग रहा था। दूसरा केस मैं ले रहा हूं, जब हम लोगों के पास ये buoyant force की वैल्यू जो है और ये हम लोगों के पास क्या हो गया, W हो गया, ठीक है, और W की वैल्यू ज्यादा है तो कुछ हिस्सा इसका अंदर रहेगा और कुछ हिस्सा इसका बाहर जो है वो रहेगा, ठीक है। और अगर मैं इसकी बात करूं, ये पूरा डूबा रहेगा क्योंकि जितना मैक्सिमम buoyant force आ रहा था वही टोटल जो है वो वेट को बैलेंस कर रहा है, ठीक है। तो इस केस में W की वैल्यू इक्वल है, इस केस में B की वैल्यू ज्यादा है W से। तो ये तीन केस जो है वो आपको अंडरस्टैंड करने हैं, मैं एक बार समझा देता हूं। यहीं से लॉ ऑफ फ्लोटेशन जो है वो हो रहा है। ये ज्यादा फोर्स है, ये कम है, डूब जाएगी, ये सबकी किश्ती सबको समझ में जो है वो आ गया। अब इस केस में क्या हो रहा है, buoyant force ज्यादा था, ठीक है, वेट को बैलेंस करने के लिए, लेकिन हम क्या चाहते हैं एटलीस्ट वेट जो है वो बैलेंस हो जाए, तो buoyant force ज्यादा था ना, तो ऑब्जेक्ट थोड़ा सा ऊपर राइज कर जाएगा हल्का सा, ताकि buoyant force कम हो जाए। क्योंकि आप एक चीज अपने दिमाग में बिठाओ, buoyant force की value volume of the fluid immersed पे जो है वो डिपेंड कर रही है। अगर यहाँ पे buoyant force ज्यादा है तो वेट से, तो ये अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगा, जिससे, क्योंकि देखो ना ऊपर की डायरेक्शन में जाएगा, जिससे थोड़ी देर के बाद क्या होगा, इसका पोर्शन जो पानी में इमर्स्ड है वो कम हो जाएगा। तो इस तरह से ये फ्लोटिंग करके अपने आप को बैलेंस आउट करके इक्वलाइज कर लाएगा, इक्विलिब्रियम में चला जाएगा, मतलब जहां पे नेट फोर्स जीरो हो जाए। क्योंकि देखो ऊपर की डायरेक्शन में फोर्स ज्यादा लग रहा है, इसका मतलब थोड़ी उड़ जाएगा भाई, पानी से बाहर थोड़ी निकल जाएगा। buoyant force तो तभी लग रहा है ना जब वो पानी के अंदर इमर्स्ड है, ये थोड़ी पानी के अंदर डाली चीज, वो भाई फ्लाई कर रहा हूं मैं तो जा रहा हूं, ठीक है, वो तो बिल्कुल नहीं हो रहा, पंख तो नहीं लगे हुए किसी भी ऑब्जेक्ट के, है ना। तो इसका मतलब अगर Buoyant force ज्यादा लग रहा है वेट से, तो ऊपर की डायरेक्शन में फोर्स ज्यादा लगेगा, जिससे इसका जो वॉल्यूम पहले पानी के अंदर था अब वॉल्यूम उससे कम जो है वो पानी के अंदर इमर्स हो जाएगा और ऑब्जेक्ट इस तरह से जो है वो फ्लोट करेगा। अब यहाँ पे इक्वल है, इक्वल है तो इसका मतलब ना तो ऊपर की साइड पे खिसकेगा ना नीचे की साइड पे खिसकेगा, कुछ इस तरह से बॉडी जो है <clears throat> वो इसके अंदर पड़ी रहेगी। और ये तीन अलग अलग केसेस जो है वो मैंने यहाँ पे आपको समझा दिए, जो कि हमारे पास लॉ ऑफ floatation के जो है वो होते हैं। मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ बेटा जी, ये कॉन्सेप्ट भी जो है वो आपको क्लियर है। अब इसकी थ्योरी थोड़ी सी मैंने जो है वो यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी है और आप जो है वो इस चीज को नोट कर सकते हैं क्योंकि मैं समझा चुका हूँ। तो जब भी कोई बॉडी फ्लोट करेगी जब उसका वेट जो है वो इक्वल होगा थ्रस्ट के। This means when an object fluid में प्लेस होगा, इसका सर्टेन वॉल्यूम होगा, weight, if the weight of the body displaced is equal to the object will float. ठीक है, ये मैं समझा चुका हूं। ठीक है, आप इसको देख लो स्कूल पॉइंट ऑफ व्यू से लिखने के लिए आप जो है वो इसको सारा जो है वो स्क्रीनशॉट के तौर पे नोट कर सकते हो। ठीक है, और दूसरे केस में ऑब्जेक्ट सिंक कब कर रहा है और तीसरे केस में ऑब्जेक्ट जो है वो फ्लोट, आ, कितना पोर्शन उसका इमर्स्ड है या कितना नहीं है, उस चीज़ पे जो है ये डिपेंड कर रहा है। तीनों केसेस मैंने जो है वो आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए हैं, कौन से केस में क्या जो है वो होने वाला। तो एक बार यहाँ पे जो है this means that even if the part of the object is submerged the object will remain afloat if the submerged part displaces the volume of the fluid equals to the weight of the total fluid. ठीक है, ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट जो है मैं जूम करके चल रहा हूँ, आपको जो है वो क्लियर है। उसके बाद बेटा जी हम लोग जो है वो आगे की साइड पे मूव करते हैं। ये दो टर्म्स हम लोगों के पास आ रही हैं जो कि मैं ऑलरेडी आपको जो है वो समझा चुका हूँ। पहली टर्म है हमारे पास density, जिसको मैंने अभी बोला मास अपॉन वॉल्यूम होती है, और डेंसिटी ऑफ वाटर की बात की जाए तो वो ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब वन वैल्यू है उसकी, या थाउजेंड केजी पर मीटर क्यूब जो है वो होती है। एक फैक्ट है जिसको आपको लर्न जो है वो करना है, काफी जगह पे जो है वो इस्तेमाल होता है। Density of a substance is the ratio of कितना मास पर यूनिट वॉल्यूम है। दूसरा, ये एक स्केलर क्वांटिटी है, इसकी कोई भी डायरेक्शन जो है वो नहीं होती, डायरेक्शन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है डेंसिटीज के अंदर। मैं जूम करके चल रहा हूं, ये जो है वो आपको क्लियर है। उसके बाद एक लास्ट कॉन्सेप्ट हम लोगों को जो है वो अंडरस्टैंड करना है इस चीज में, that is the हमारे पास कौन सा कॉन्सेप्ट है कि रिलेटिव डेंसिटी जो है वो हमारे पास क्या होती है। बहुत ही आसान है, देखो रिलेटिव का मतलब है किसी ना किसी चीज से हम लोग कंपेयर करके इस चीज को चल रहे हैं। ठीक है, तो रिलेटिव डेंसिटी क्या चीज है? डेंसिटी सब्सटेंस की अपॉन डेंसिटी वाटर की। जो वाटर की डेंसिटी है वो वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक रैंडम वैल्यू लेता हूं, मान लो हमारे पास डेंसिटी, मैं फिक्टिशियस वैल्यूज ले रहा हूं और इसका कोई लेना देना नहीं है एक्चुअल रियलिटी से। डेंसिटी ऑफ सिल्वर ले रहा हूं मैं 108 gram per centimetre cube, ऐसे रैंडम वैल्यू ले ली मैंने। और आपको फाइंड आउट करनी है what is the relative density, what is the relative density of silver. तो अगर मैं बात करूं रिलेटिव density किस चीज की, ऑफ सिल्वर, तो वो किसके बराबर होगी, 108 gram per centimetre cube, which is the density of the substance, जो सब्सटेंस हमने लिया, upon density of water which is 1 gram per centimetre cube. ये दोनों कटे और इसकी वैल्यू किसके बराबर आ गई, 108 के बराबर आ गई। और सबसे बड़ी बात पता क्या ध्यान देने वाली है यहाँ पे, रिलेटिव density की कोई यूनिट ही नहीं है, क्योंकि it is the ratio of density by density, density of substance by density of water. इसका मतलब it is a unitless quantity. इस क्वांटिटी की कोई भी यूनिट जो है वो हम लोगों के पास नहीं होगी। इसका एक और नाम भी है, हम लोग इसको स्पेसिफिक ग्रेविटी भी जो है वो बोल देते हैं। It is basically the ratio of the densities of the substance, comparison हम लोगों ने जो है वो कर रखा है वाटर जो कि 4 डिग्री सेल्सियस पे जो है वो हम लोगों ने ले रखा है। ठीक है, तो मैं अज्यूम करके चल रहा हूं ये फंडा जो है वो आपको क्लियर है। अब इसके अंदर एक चीज जो मैं यहाँ पे आपको जो है वो समझाने वाला हूं, मान लो ये कोई बॉडी है और इसने एयर के अंदर जो है वो खड़ी है, और एयर के अंदर मान लो मैं खड़ा हूं एयर के अंदर और मैंने अपना वेट मेजर किया, बस ये लास्ट चीज है और इसके बाद ये सारा चैप्टर क्लोज है, क्योंकि एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में इस तरह के कॉन्सेप्ट्स दे रखे हैं जो कि बियॉन्ड फोर्स के ऊपर है और आपको शायद अंडरस्टैंड करने में जो है वो उसमें मुश्किल हो। ठीक है, तो मैं कंडे के ऊपर खड़ा हुआ, मैंने अपना वेट जो है वो मेजर किया और वेइंग मशीन के ऊपर मैंने देखा तो मेरा वेट आ रहा था, मान लो ठीक ठीक लगा लेता हूँ, 81 जो है वो न्यूटन का वेट जो है वो मेरा एक्सर्ट हो रहा था, 81 न्यूटन मेरा वेट जो है वो आ रहा था। अब what is my actual weight, is it, पहले तो मैं कंडे के ऊपर खड़ा हूं, ठीक है, मैं वेइंग मशीन के ऊपर खड़ा हूं, मेरा वेट 81 न्यूटन आया, तो मेरा ये सवाल ही क्यों पूछ रहा हूं कि it is it my actual weight और my actual weight is greater than this और my actual weight is lesser than this, क्या ये मेरा एक्चुअल वेट है? ठीक है, कंडे के ऊपर खड़े होके, तो इसका आंसर है नो, ये मेरा सही वेट नहीं है। इसका सही वेट क्यों नहीं है? क्योंकि जो बियॉन्ड फोर्स है ना, that is exerted by the fluid. जो भी चीज फ्लो कर रही है उस वो कहीं पे भी हो, चाहे वो चीज लिक्विड हो चाहे वो चीज गैस हो, हम लोगों के पास बियॉन्ड फोर्स इवन गैसेस भी एक्सर्ट करती हैं। अगर इस टाइम पे मैं एयर के अंदर खड़ा हूं तो जितना वॉल्यूम मैंने एयर का डिस्पर्स कर रखा है उसका जो वेट है वो मेरे ऊपर बियॉन्ड फोर्स की तरह जो है वो एक्ट कर रहा है। तो मतलब जब भी मैं वेइंग मशीन पे खड़ा हूं तो मेरे ऊपर एक तो ग्रेविटी खींच रही है और जो भी weight even displaced by the, कौन लगा रहा है ये वाला जो वेट है, ये एयर लगा रही है मेरे पे, चाहे कम हो लेकिन लग रहा है। तो अगर मैं वेइंग मशीन पे खड़ा हूं तो मेरा जो नेट वेट वेइंग मशीन के ऊपर आ रहा है ना वो ये आ रहा है W माइनस बी, क्योंकि W नीचे लग रहा है B ऊपर लग रहा है, तो W माइनस बी मेरा नेट वेट जो है वो आ रहा है, जिस वजह से W की वैल्यू मेरे पास क्या होगी, एक्चुअल में 81 प्लस B के बराबर होगी। मतलब my actual weight is greater than 81।
ठीक है, क्योंकि buoyant force मेरे को ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रहा था, W माइनस बी नेट मेरा नीचे की तरफ लग रहा है, उसकी वैल्यू मैंने 81 जो है वो ले ली। मतलब आप अगर कहीं पे भी खड़े हो, वेइंग मशीन के ऊपर भी खड़े हो, तो आपका actual weight is greater than the weighing machine जो शो कर रही है। क्यों? क्योंकि आपके ऊपर एक अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है जो कि एक buoyant force है, और वो ऐड होगा आपका एक्चुअल वेट निकालने के लिए, क्योंकि उसने उसको बैलेंस आउट किया था या कैंसिल आउट जो है वो किया था। मैं एज्यूम करके चल रहा हूं बेटा जी, ये सारा का सारा फ्लोटेशन का कॉन्सेप्ट जो है वो आपको क्लियर है। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि gravitation का सारा एनसीईआरटी, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और gravitation का वन शॉट भी जो है वो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है। बाय बाय, टेक केयर बेटा जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।